फर्ष पोचने लगे तो फिर वो उतना अदर्णिय नहीं दे जाता है। तो लोगों ने इस शब्द को गलत अर्थों में प्रयोकर को इसको गलत अर्थ में रूड़ कर दिया है। आज की तारीक में हिंदू का मतलब है फंटामेंट डिलेश्ट। आज की तारीक में हिंदू का मतलब है वो जो दूसरों कर बल पूर्वक अपना शासन स्थापित करना चाहता है। तो क्या इस अर्थ में हिंदू हुआ जा सकता है। इस जित रूप से नहीं हमारी प्रिष्टी से इसलिए हमें इस सब्से इंकार की। आपका तर्थ पर यह है कि जिस अर्थ में हिंदू श्यव्द आजकल प्रियोग में है जिस अर्थ में हैं लेकि हिंदू आप मानते हैं। यह को हैं सवाली नहीं। स्वामी जी मैं भी एक चुछा सा सवाल आपनी कहां कि यह बहुत सुंडर इसका ओरिजिन है। जो सिंदू ज़दी के उस पार रहने वाले सब लोगों को हिंदू शक्त से मुकरण़ है। कि जब एक व्यक्ति एक ही समय में पिटा भी होता है, उत्र भी होता है, नाना मामा काका चाचा भी होता है। तो एक ही समय में हम सनातन भी हैं। लिए हिंदू भी हो सकते हैं। लेकिन कोष शब्द को बिक्रत किया जाता है। दूसरी बात है कि एस सच है, कि ये हिंदु शब्द बहुत प्राचीन नहीं है। अर्वाचीन ही है and निश्च दूप से जब बहुत कुराना धर्म है तो उसे जल्मा के समय से जो उसका नाम है वो नाम उसका अलिए थिक्राह या बाकी नाम तो उसके बुन advise ikis कारण समयार के खारण नाढ़े हो बे से राजियो गांदी मिश्टर कiłीन हो राजियोगांदी seeking जी में क्लीन हो प्रुड़ए? लेकिन एक समय को लोकोने कहना सुलक कर दिया हो गए अब सेचींपे दूलकर नंग मसीन हो गई अपड़ मसीन जो है आफो उनका पुर्ष कारण नाम है लेकिन उनका जो चो नाम है गए जो असली नाम है गजो तो मूल नाम है और उसी नाम से उसकी अतनी ऐचान है जो पानीखरे सुरूट है, तुसमें नायग की कर्पना फिरूरत उसा के सार्वूरत है, जो उसके कोई दार्शनी आपार बन्ता है, उसकी जासरों, तुकी सुरूरत हो सकती हैं, लेकिन क्या उसका दार्शनी काैपार हैं। जी, ऐसा है कि जो भी पानी आता है दर्दी पर, वो बूंद बूंद करके आता है, लेकिन वो बूंद बूंद अपनी अपनी जगह से लुड़कती है, और लुड़क करके चर्मा, नदी और फिर सिंदु बनती है, तो बिंदु को सिंदु में परिणत करने का क्या आधार है, नेजित तो ही उसका एक मात्रा पार है, जो एक एक आत्मा, एक एक शरीर में विद्यमाद है, एक एक घड़े का जो आकाश है, उस एक एक घड़े की आकाश को महाकाश बनाने के लिए आवरन का भंग होना कथी मूर्थ रूप देने के लिए एक नेज़री आवस्टा जैसे हिंदू शब्द का अनर्थ जो आपने कहा के सुविकारे नहीं है। यह अनर्थ किसके प्रयोंग में है? मदू जिने कहा के यही नहीं बाहर भी बहुत जोर-शोर से हिंदू तो सब्द का अनर्थ किया जा रहा है, गयर हिंदू उद पर है, तो दूसरा आपने का कुछ लोग तार ठोंके जो कहते हैं, वो सहे हिंदू, आपने का हिंदू हैं जो तार ठोंके कहते हैं, पर अगर मधुजी की जो उनका थाब अप्तविय, उसमें देखा जाए, कि इस वक इस संस्कृती कोई भी नाम दीजिये इसे, इसके उपर बड़ा समग्र अटैक है, अपने जेश में भी है, हमें जो थोड़ा बहुत सोचने हैं, करीवार लगता है कि जैसे हमारी घेराबंदी की जा रही है, चारों तरफ से, तो वो उसको उसका प्रतिकार करवें देए है शस्तर और शास्तर दोनों चाहिए, गुरु गोविन सीन जी जी आपने नाम लिया, ये जो शस्तर वाले तार ठोकते हैं, वो वो है, थोड़े, शस्तर उठेंगे कि नहीं, ये हम नहीं रहते हैं, दूसरी बात है कि जो हिंदू संस्कृती को बखारते हैं, रविश करते है कि इसमें विकार ही विकार हैं, और कुछ नहीं है, ना आकार है, ना सुकार है, सिरविकार है, वो लोग सनातन को इसमें से बाहर नहीं मानते हैं, ये नहीं कि वो हिंदू धर्म को नकारते हैं, पर सनातन को नहीं नकारते हैं, या जो इसमें से शाखाएं निकली हैं,